नमस्कार है भाई सभी भाइयों का, बहनों का एवं सभी साथियों का, जो भी इस वीडियो में मुझे सुन पा रहे हैं एवं देख पा रहे हैं, आप सभी लोगों का स्वागत कर रहा हूं मैं इस वीडियो में। दोस्तों, आप सभी के लिए काफ़ी बड़ा अपडेट यहां पर आता हुआ दिख रहा है, जो कि आपके भारत देश के महाराष्ट्र राज्य के मुंबई जगह से आया है। आपको बता दूं, income tax डिपार्टमेंट यानी कि आपका income tax जो होता है उसके अंदर वैकेंसी यहाँ पर आई है, जो कि दो सौ इक्यानवे, टू हंड्रेड नाइन्टी वन Vacancy's दी गई हैं। और कहा गया है कि हमें अपने income tax विभाग में दो सौ इक्यानवे लोगों को जॉब देनी है, रिक्रूट करना है, क्योंकि हमारे यहाँ ये वैकेंसियाँ खाली हैं। और हम ये वैकेंसी जो दे रहे हैं वो उसके लिए अलग-अलग पोस्टें रख रहे हैं। और उसके लिए हम बता देते हैं Eligibility, Qualification क्या है, कितना Salary देंगे, फॉर्म का Fees क्या होगा, फॉर्म कैसे Apply होगा, फॉर्म के डेट्स क्या होंगे, ठीक है, और सिलेक्शन हम कैसे करेंगे, ये सारी जानकारी उन्होंने income tax विभाग मुंबई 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 रीजन ने आपका एक Notification का एक नोटिस देते हुए सारी जानकारियाँ दी है। तो सारी जानकारी आपको कवर करके देते हैं इस वीडियो में, आप उसके बाद जाकर Apply कर सकते हैं। तो दोस्तों, सभी भारत के लोगों का तो खासकर स्वागत कर रहा हूँ मैं इस वीडियो में, क्योंकि ये वीडियो स्पेशली भारत देश के लोगों के लिए रहेगी कि भारत देश के लोगों के लिए महाराष्ट्र राज्य में मुंबई नाम की जगह पर income tax विभाग में वैकेंसी आई है। दो सौ इक्यावन लोगों को जॉब मिलेगी, 291 लोगों को डायरेक्ट यहाँ से जॉब मिल जाएगी, जो कि income tax विभाग में होगी। अब वो मिलेगी कैसे, उसके लिए मैं सारी चीज़ें आपको Notification से बता देता हूँ, उसके बाद जाकर आप सभी लोग Apply कर सकते हो। एक एक चीज़ बताऊंगा दोस्तों, मतलब कि Eligibility से लेकर जॉब मिलने तक कि कैसे आपको जॉब मिलेगी, ये सारी जानकारी आपको बता रहा हूँ। दो सौ इक्यानवे लोगों को यहाँ से रोजगार मिलेगी, जॉब मिलेगा, उनका उनका जो है एक बेरोजगारी आप कह सकते हो दूर हो जाएगी। अगर वो Qualification रखते हैं तो फॉर्म भर दें, उनको जॉब मिल जाएगी, ठीक है। सारी जानकारी आपको कवर करके दे रहा हूँ मैं इस वीडियो में, उसके बाद सभी लोग जाकर Apply कर सकते हैं। रही बात इसमें जो Apply करने के लिए लिंक है और Notification की और हर एक चीज़ के जो लिंक है इस जॉब से जुड़े हुए, वो सारे आपको वीडियो के नीचे दिए गए हैं। तो वीडियो के नीचे आप सभी लोग इन सारी चीज़ों को देख पा रहे होंगे, ठीक है। देखिए, income tax Mumbai का अलग है website, ठीक है। अब ऐसा नहीं है कि मुंबई में ही सिर्फ income tax विभाग है, अब ऐसा राज्य में पूरे देश के अलग-अलग राज्यों में हर जगह पे है। तो ये मेनली आपके महाराष्ट्र राज्य के मुंबई रीजन की बात हो रही है, तो आपका जो जॉब होगा वो इधर होगा, ठीक है। ये बात आपको क्लियर हो जानी चाहिए पहले ही। अभी आपको अगर जाना है Notification देखने तो आप Website पर डाउनलोड सेक्शन में इस Notification को देख सकते हो। यहाँ पर एक रिक्रूटमेंट सेक्शन भी होगा, उसमें भी आपको ये चीज़ें देखने को मिल जाएंगी।
ठीक है भाई, सभी लोग अपने आप भी देख सकते हैं Notification. जो लोग ये कहते हैं कि हमें खुद चेक करना है Notification, तो वो इस तरीके से देखेंगे। हालांकि मुझे लगता है कि अगर वीडियो बताई जा रही है तो लोग समझते होंगे कि ऐसी कोई चीज़ आई है तभी बताई जा रही है। चलिए आगे बढ़ते हैं Notification की तरफ। भारत सरकार का है ये इनकम विभाग और गवर्नमेंट ऑफ india के अंदर office of the principal chief commissioner of income tax Mumbai द्वारा इसको रिलीज़ करा गया है। थर्ड फ्लोर में ये आयकर भवन महार महर्षि कार्वे रोड है, ये Mumbai में है। आपको बता दूं महाराष्ट्र राज्य के Mumbai जगह पर ये एक महर्षि महर्षि कार्वे रोड जगह है, वहाँ पर आया आयकर भवन आयकर भवन करके एक जगह है, आयकर भवन, और उसकी तीसरी फ्लोर पर ये जो है आपका Income Tax Office है। ठीक है, गवर्नमेंट ऑफ india का है ये बिल्कुल। और ये ऑफिस जो है उसमें जो है प्रिंसिपल चीफ कमिश्नर द्वारा इसको रिलीज़ कराया गया है। ठीक है, ये 22 तारीख में आया था, 22 दिसंबर में इस Notification को दिया गया है। डेट यहाँ पर दिख रही है आपको। Recruitment of merito meritorious sports person in the cadre in the cadre of inspector of income tax stenographer. आपको देखिए इन, आपको inspector बना देंगे, Income Tax का आप inspector होंगे, स्टेनोग्राफर भी होंगे, और tax असिस्टेंट और एमटीएस भी और कैंटीन अटेंडेंट, ये चार से पांच तरह की पोस्ट निकाली गई है। ठीक है, अब एक चीज़ याद रखें, Mumbai region invites application from meritorious sports person, यानी कि जो लोग खिलाड़ी हैं, खेल कूद में आगे बढ़ चुके हैं, चाहे वो football, cricket, volleyball, tennis, कोई भी स्पोर्ट जो भी यहाँ लिखे होंगे मैं आपको बता दूंगा। आप लोग अगर sport person हो तो आप लोगों की वैकेंसी है। ठीक है भाई, अगर एक कोई नॉर्मल कैंडिडेट इस वीडियो को देख रहा है तो पहले ही इस वीडियो से हट जाए, क्योंकि ये सिर्फ sport person को ले रहे हैं इस रिक्रूटमेंट में, यानी सिर्फ sport person को यहाँ से जॉब देंगे और उसमें भी आपको ये inspector बना देंगे Income Tax का, अगर आप ये रिक्रूटमेंट पूरा पास कर देते हो। स्टेनोग्राफर ग्रेड सेकेंड में tax असिस्टेंट और एमटीएस और कैंटीन अटेंडेंट जैसे पोस्ट दिए गए हैं। आपको यहाँ पर फॉर्म कैसे भरना है मैं आपको बता दूंगा। ठीक है, आप पहले सारे कुछ जान लो उसके बाद फॉर्म भरने जाओ। सिर्फ sports person फॉर्म भरेंगे इसमें और ऑनलाइन फॉर्म भरना है सबको। ठीक है, फॉर्म के डेट्स याद रखें, बाईस दिसंबर से फॉर्म स्टार्ट है और 19 जनवरी तक फॉर्म भरवा लिए जाएंगे। 19 जनवरी लास्ट डेट है। जो लोग फॉर्म में लेट करते हैं उनको पहले ही बता दूं, 19 जनवरी से पहले पहले आप 15 जनवरी से पहले ही भर लो, क्योंकि फिर एंड में आप फॉर्म भरने में प्रॉब्लम आती है। Vacancy's आपको बता देता हूँ, सबसे ज़्यादा इनको चाहिए एमटीएस और, और इनको tax असिस्टेंट वो 119 चाहिए और एमटीएस एक सौ सैंतीस चाहिए, 137। कैंटीन अटेंडेंट सिर्फ 3 चाहिए, स्टेनोग्राफर 18 चाहिए, Income Tax के inspector सोलह चौदह चाहिए।
अगर आप Salary जानना चाह रहे हो तो inspector का जो Salary होता है वो ज़्यादा होता है, पैंतालीस हज़ार शुरू में मिलते हैं उसको, और फिर एक समय पे वो एक लाख बयालीस हज़ार तक जाते हैं। स्टीनोग्राफर को पच्चीस हज़ार दिए जाएंगे, एम टी एस को अठारह हज़ार और कैंटीन अटेंडेंट को अठारह हज़ार दिए जाएंगे। अगर आप सबसे कम पोस्ट की, सबसे कम Salary की बात करो तो वो एम टी एस का है और कैंटीन अटेंडेंट का है। बाकी आप बाकी पोस्टों की Salary देख सकते हो। आपको जो Salary का रेंज दिख रहा है, आपको ये मानना है कि अगर आप inspector यहाँ बन जाओगे तो आपको पैंतालीस हज़ार देंगे इस शुरुआत में, फिर वो एक समय पे आपको एक लाख भी देंगे, एक लाख दस हज़ार भी देंगे, एक लाख बीस हज़ार भी देंगे। ये पर मंथ का बेस रहता है। दो सौ इक्यानवे vacancy टोटल दी गई है। Candidate can apply for the post. देखिए भाई एक बहुत बड़ी बात इन्होंने कही है, इन्होंने कहा है अगर कोई कैंडिडेट ऐसा चाह रहा है कि उसको inspector पे Apply करना है, स्टीनो पे Apply करना है, tax असिस्टेंट पे या मल्टी टास्किंग एमटीएस पे, या कोई भी एक पोस्ट पे, या फिर वो चाह रहा है कि सारे पोस्ट पे Apply कर दे या एक से ज़्यादा पे Apply कर दे, तो भाई वो एक ही फॉर्म में भर दे, मतलब एक ही फॉर्म में अपना प्रेफरेंस दे दे कि यार मुझे अगर मिले तो पहले inspector का पोस्ट मिले, फिर एमटीएस का मिले, फिर कैंटीन अटेंडेंट का मिले, फिर स्टीनो का मिले। अब अगर आप एक से ज़्यादा पोस्ट पे फॉर्म भरना चाहो भर सकते हो, एक ही फॉर्म में भर देना है आपको, ठीक है। तो sports person को ही लिया जाएगा यहाँ पर। ऑर्डर ऑफ प्रेफरेंस मैं आपको बता देता हूँ, as per the order of preference का, ठीक है। In the department of personnel and training dated, आप देखिए 1995 के मई मंथ के चार तारीख का, चार मई का नोटिस उठा के देखिए, वहाँ पर इन्होंने एक जानकारी दी गई है, वहाँ पर बताया है कि किस बेस पर ये sport person को सिलेक्ट करते हैं, ठीक है। और एक नोटिस इन्होंने और दिया है जो कि 2022 के नवंबर महीने के 18 तारीख में दिया है, उसको भी आप ज़रूर रीड कर लें। अगर आप ये दोनों रीड कर लोगे आपको समझ आ जाएगा कि आपका सिलेक्शन होने कैसे वाला है, प्रेफरेंस कैसे मिलेगी आपको। First preference to those candidate who have represented the country in international competition with the clearance of the department of youth affairs and sports. मतलब अगर आपने भारत, भारत देश या फिर अपने किसी भी देश को, मतलब कंट्री को एक रिप्रेजेंट दिया है, मतलब कि आप जैसे आप जानते हैं ना कि हर भाई sport person भी एक एक कंट्री को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं कि भाई हम इस देश के खिलाड़ी हैं, हम इस देश को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है। तो आप अगर इस, अगर आप नेशनल इंटरनेशनल लेवल तक गए हो, अगर आप इंटरनेशनल कंपटीशन में गए होगे तो डेफिनेटली आपने कंट्री को रिप्रेजेंट किया होगा, आप एक कंट्री के खिलाड़ी होंगे अगर आप दूसरे देशों से कंपटीशन कर रहे थे किसी, इस, किसी भी स्पोर्ट में, तो पहले उनको सिलेक्ट करेंगे। यानी ये ग्लोबली चूज़ करते हैं पहले कंट्री लेवल वाले कैंडिडेट को, फिर जाते हैं ये स्टेट वाइज, फिर जाते हैं ये नेशनल वाइज, इस तरीके से। अभी तो ये कंट्री बोल रहे हैं, यानी कि ये इंटरनेशनल कंपटीशन पे आ गए, नेशनल कंपटीशन पे आएंगे तो स्टेट के कैंडिडेट को प्रेफरेंस देंगे या यूटी वाले को, यूनियन टेरिटरी वाले को देंगे। फिर उसके बाद इस तरीके से आपको प्रेफरेंस मिलती है, ठीक है। आपने कोई भी स्पोर्ट करा होगा तो आपको उस तरीके से यहाँ पर रहेगा। हाँ, जो लोग बड़े लेवल तक कंपटीशन में गए हैं, बड़े लेवल तक कंपटीशन स्पोर्ट में गए हैं, उनको ये लोग पहले लेते हैं। थर्ड प्रेफरेंस ये उनको देंगे जिन्होंने एक यूनिवर्सिटी को रिप्रेजेंट करा हो, ठीक है। फोर्थ प्रेफरेंस उनको देंगे जिन्होंने किसी एक राज्य के स्कूल को रिप्रेजेंट रिप्रेजेंट किया हो, राज्य के स्कूलों को रिप्रेजेंट किया हो, या उसको दे देंगे। फिफ्थ प्रेफरेंस उसको देंगे जो कि नेशनल अवार्ड लाया है फिजिकल एफिशिएंसी के अंदर, उसको देंगे। छठी प्रेफरेंस उसको देंगे जो कि जो कि स्टेट या यूनिवर्सिटी को, स्कूल को रिप्रेजेंट कर रहा था लेकिन वो जीता नहीं, तो उसको आखिर में प्रेफरेंस देंगे। यानी कि प्रेफरेंस उनको भी मिलेगी जो कंपटीशन में गए लेकिन जीते नहीं, लेकिन जो जीते होंगे और बड़े लेवल तक गए होंगे उनको ये लोग पहले लेंगे। टाई केस होंगे तो वो लोग कैसे सॉल्व करेंगे, अगर आप ही, आपके भी, आप भी सेम लेवल तक गए हो, दूसरा कैंडिडेट भी सेम लेवल तक के कंपटीशन तक गया है, तो प्रेफरेंस करते हुए कैसे सिलेक्ट करेंगे वो आप यहाँ से पॉइंट देख लो। नोट वन से फोर तक सारे पॉइंट दिए गए हैं। लिस्ट ऑफ गेम बता देता हूँ कि कौन से स्पोर्ट वाले लोग यहाँ पर सिलेक्ट होंगे। याद रखें हर स्पोर्ट को यहाँ पर नहीं लिया जाएगा। अगर आप आर्चरी और एथलेटिक्स और अत्या पत्या और बैडमिंटन और बॉल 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 बैडमिंटन और बेसबॉल और basketball, और भी आपको दिखा देता हूँ, बिलियर्ड एंड स्नूकर्स और बॉडी बिल्डिंग और बॉक्सिंग और ब्रिज और कैरम और chess, cricket, cycling, cycle polo और डीप स्पोर्ट, ये सारे खेल में अगर आप लोग गए हो, आप देख लो golf भी है, हैंडबॉल भी है, हॉकी भी है, आई हॉकी भी है, cricket भी है। हाँ, जैसे मान लो आप ऐसे cricket है, अगर मान के चलो आज के आज के समय मान लीजिए बड़े क्रिकेटर india के ही मान लीजिए, india के कोई क्रिकेटर है, कोई बड़े क्रिकेटर है, वो अगर यहाँ पर चाहे तो इस जॉब को ले सकते हैं क्योंकि वो उनका स्पोर्ट यहाँ आ रहा है, समझ रहे हैं। अगर कोई football से है india का कोई क्रिकेटर तो वो भी यहाँ जा सकता है। तो इस तरीके से आप देख रहे होंगे कि इस तरीके से यहाँ पर लिया जाएगा। जिम्नास्टिक भी है और हॉकी और जूडो और बाकी स्पोर्ट भी यहाँ पर दिए गए। भाई तमाम स्पोर्ट दिए गए, आप देखोगे sports person की तो बल्ले बल्ले हो गई है, sports person के तो मज़े ही आ जाएंगे यहाँ पर, क्योंकि आप देख लो टोटल 65 ऐसे sports है जिसको यहाँ पर इंक्लूड कराया गया है वैकेंसी में, सिर्फ इन्हीं sports के। अगर इसके अलावा आपका कोई स्पोर्ट है तो आपको प्रेफरेंस नहीं दी जाएगी, ये आप यहाँ से देख सकते हो। हाँ ठीक है, एक चीज़ ये बोल रहे हैं जो टोटल रिक्रूटमेंट होगी हर गेम की sport will be will not be more than ten percent of the total vacancies being advertised in each post, however the Mumbai में इंक्रीज और डिक्रीज। ठीक है भाई, इन्होंने एक चीज़ ये कहा है कि जैसे हम 291 Vacancy's टोटल दे रहे हैं तो आप ये मान के चलो कि हर स्पोर्ट को टोटल वैकेंसी के दस, दस परसेंट वैकेंसी तक ही मैक्सिमम लिया जाएगा। अगर कोई मान लीजिए यहाँ पर कोई हॉकी का cricket, हॉकी का खिलाड़ी यहाँ जा रहा है, ठीक है, या फिर मान लीजिए कोई football का प्लेयर है वो इधर जा रहा है और उसको अगर सिलेक्ट करेंगे ये लोग तो football के सिर्फ और सिर्फ दो सौ इक्यानवे का टेन परसेंट आप निकाल लेना, यानी कि लगभग लगभग अगर दो सौ इक्यानवे का आप टेन परसेंट निकालते हो, हाँ तो ये करीब करीब आपका पच्चीस के करीब आएगा, पच्चीस के करीब इतना आएगा, मतलब इतने लोगों को ही लेंगे ये हॉकी से, ठीक है। तो जितनी वैकेंसी टोटल है उसके टेन परसेंट के ही लगभग हर स्पोर्ट से लेंगे, वो भी मैक्सिमम बता रहा हूँ दोस्तों, हो सकता है कि एक स्पोर्ट से सिर्फ एक दो कैंडिडेट को ही ले लिया जाए, ठीक है। इनको टोटल वैकेंसी आप देखोगे तो अगर आप देखते हो तो सिक्सटी फाइव तो टोटल वैकेंसीज है। अगर आप sixty five, sixty five sports है टोटल, अगर आप सिक्सटी फाइव को टेन से इंटू करते हो तो इसका मतलब कितना हो जाता है ये छः सौ पचास, और इतनी तो वैकेंसियाँ भी नहीं है, यानी हर स्पोर्ट से दस दस लोग भी भर जाएँ इतना भी नहीं है। आप सोचो पाँच पाँच लोग भी भरेंगे तब भी नहीं हो पाएगा, यानी हर स्पोर्ट से तीन से चार लोग ही सिलेक्ट होंगे मैक्सिमम ही, मैक्सिमम यही होने वाला है। अगर मान लीजिए इनको किसी स्पोर्ट का कैंडिडेट नहीं मिल रहा तो ये दूसरे स्टेट के कैंडिडेट को, दूसरे स्पोर्ट वाले कैंडिडेट को ले लेंगे, लेकिन मैक्स टू मैक्स ये वैकेंसी का दस परसेंट ही लेंगे, उससे ज़्यादा नहीं जाएंगे किसी भी स्पोर्ट में। और वैकेंसी अगर बढ़ेंगी तो मैं आपको बता दूंगा। अब मैं आपको ये बताता हूँ, अथॉरिटीज़ की लिस्ट बता देता हूँ कि कौन सी अथॉरिटी के द्वारा आपका सर्टिफिकेट अवॉर्डेड होना चाहिए जो कि रिक्रूटमेंट में लिया जाएगा, ठीक है। हाँ, ऐसा नहीं होता कि किसी के भी द्वारा आपको किसी स्पोर्ट में सर्टिफिकेट मिल गया तो आपने मान लिया कि आपको जॉबें मिल जाएंगी। किस किस के द्वारा मिलती है? अगर इंटरनेशनल कंपटीशन का होगा तो secretary of the national federation of the game concern वाले अथॉरिटी का सर्टिफिकेट होगा तो वो ले लिया जाएगा। नेशनल कंपटीशन में secretary of the national federation या secretary of the state association of the game concern, game concern means हो जाता है कि आपका secretary of the national federation है जो कि या तो नेशनल का है या फिर स्टेट का है उस गेम का। सपोज हॉकी का है तो secretary of the national federation of hockey, इस तरीके से होगा, ठीक है भाई। तो इस तरीके से नेशनल कंपटीशन वाले, इंटर यूनिवर्सिटी वाले, टूर्नामेंट्स वाले देख लें, तो सभी लोग अपना अपना देख लो भाई कि किसका कौन सा एक्सेप्ट होगा। अगर इनके द्वारा किसी अथॉरिटी ने, किसी ऑर्गेनाइजेशन ने आपके सर्टिफिकेट इशू करे हैं तो वो एक्सेप्ट नहीं होंगे, ठीक है। Eligibility है नेशनैलिटी इंडियन, भारत के सभी लोग फॉर्म भर सकते हैं, सिर्फ भारत के, ठीक है। अगर आप दूसरे देश के आप लोग फॉर्म नहीं भर सकते, लेकिन भारत का एक एक कैंडिडेट फॉर्म भर सकता है इसमें, ये इन्होंने बता दिया। एज लिमिट याद रखें, inspector के पोस्ट के लिए तीस मैक्सिमम है, एटीन मिनिमम हर पोस्ट के लिए है, मैक्सिमम थर्टी inspector में है, और स्टीनो में, स्टीनो में आपका सत्ताईस है, टैक्स असिस्टेंट में सत्ताईस है, एमटीएस में पच्चीस है, और सीए के लिए भी कैंटीन अटेंडेंट में भी पच्चीस है। अब देखिए स्पोर्ट पर्सन में ये फ़ायदा हो जाता है, कई बार रिक्रूटमेंट्स में एग्जाम नहीं होता, आपके कंपटीशन के स्कोर और आपकी जो अचीवमेंट्स होती है उसके बेस पर डायरेक्ट आपको जॉबें मिल जाती हैं। हाँ, ये चीज़ें होती है दोस्तों, इस वजह से स्पोर्ट पर्सन के यहाँ पे फ़ायदे हो जाते हैं। Relaxation एज में अगर बताऊँ तो एस सी एस टी को पाँच साल और मिलेगा। देखिए हाँ देखिए जो भी sports person है सबको पाँच साल मिलेगा, और लेकिन अगर आप एस सी एस टी हो तो आपको दस साल मिल जाएगा Relaxation अपने एज में। सभी लोग अपने अपने Relaxation देख लें किसको मिल रहे हैं, कितने मिल रहे हैं। Qualification आपको बता देता हूँ, Qualification ज़रूर चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप स्पोर्ट में चले गए तो आप लोगों को यहाँ पर Qualification नहीं लिया जा रहा है, Qualification लिया जा रहा है। तो आप देख लो, एसेंशियल Qualification यही है कि अगर आप inspector के लिए Apply करोगे आपके पास एक डिग्री होना चाहिए, आपका पास B A, B C A, B tech, B com, B S C या कोई भी ऐसा डिग्री है, ग्रेजुएशन है तो आप लोग Apply कर दोगे। स्टीनोग्राफर के लिए सिर्फ बारहवीं पास चाहिए, C B S C, I C S C या फिर स्टेट बोर्ड या कोई से भी बोर्ड से आप पास दो। Tax असिस्टेंट के लिए एक डिग्री चाहिए किसी भी फील्ड में। एम टी एस के लिए दसवीं पास चाहिए और कैंटीन अटेंडेंट के लिए भी दसवीं पास चाहिए। मतलब वो कैंडिडेट जो दसवीं पास, बारहवीं पास या डिग्री रख रहे हैं और किसी स्पोर्ट में नेशनल इंटरनेशनल लेवल तक या स्टेट या यूनिवर्सिटी या स्कूल या टूर्नामेंट लेवल तक खेल चुके हैं खेल में, और वो लोग भले ही वो जीते भी ना हो तब भी वो फॉर्म भर सकते हैं, और जीत गए हो तो उनके लिए काफ़ी अच्छी बातें होंगी। सिर्फ sports person के लिए सारी वैकेंसी आपको दिख रही है। Apply करने के लिए मैं आपको आगे बताने वाला हूँ कैसे Apply करना है। बहुत सिंपल प्रोसेस है, ऑनलाइन आपको सबको Apply कर देना है। सारे डॉक्यूमेंट अपने लगा देना, अपने सर्टिफिकेट सारा कुछ, और कास्ट फॉर्म अगर आपका कोई है तो वो लगाएं, फोटो साइन अपलोड करें और अपनी मार्कशीट्स या Qualification वाले Documents डाल दें और इस तरीके से आप फॉर्म जमा कर दें। मेरे को उम्मीद है सबको सारी पॉइंट्स क्लियर होते होंगे यहाँ पर जो भी बता रहा हूँ। फॉर्म का Fees लिया जाएगा, देखिए Fees सभी को देना है। Fees यहाँ पर दो सौ रुपये पे करने हैं सभी लोगों को। Fees जो है वो पे करेंगे ऑनलाइन मोड में, सभी लोग पे करेंगे, इसमें इन्होंने लिख दिया है। Fees वापस आने के बाद, Fees वापस नहीं आती अगर आप सबमिट कर देते हो, जमा Fees कर देते हो, भले ही आपको आगे जॉब लेनी नहीं लेनी, लेकिन Fees वापस नहीं आती, तो अपने रिस्क पर फॉर्म की Fees पे करें। सभी को दो सौ रुपये पे करने हैं। आप अगर एस सी हो, एस टी हो, ओ बी सी हो, ई डब्ल्यू एस हो, सभी को दो सौ पे करने हैं। इंस्ट्रक्शन एप्लीकेशन के कैसे रहेंगे एप्लीकेंट के, आपके लिए कुछ इंस्ट्रक्शन दिए गए, आप उसको एक बार रीड कर लें, ठीक है। एडिशनल इंस्ट्रक्शन इन्होंने दिए हैं वो आप यहाँ से देख लो, ठीक है। इन्होंने बताया आपके महाराष्ट्र राज्य के Mumbai जगह पर एक इनका जो आयकर विभाग है यानी कि Income Tax डिपार्टमेंट है, वहीं आपकी ये जॉब होगी। आप अगर इसमें अगर आप दूसरे राज्य से आ रहे हो भारत देश में किसी और जगह से, तो आपको इधर ही जाना है जॉब करने, ठीक है। अब जब जो, जो लोग भाई नेशनल इंटरनेशनल खेल तक खेल चुके हैं, खिलाड़ी बन चुके हैं sports में, तो वो लोगों के लिए क्या ही है, वो दूसरे राज्यों में तो आराम से चले ही जाएंगे जॉब लेने, ठीक है। तो ये महाराष्ट्र राज्य में आपकी जॉब होगी Mumbai जगह पर, Income Tax विभाग में।
दो साल आप प्रोबेशन पर होंगे। प्रोबेशन मतलब गवर्नमेंट ऑफ india के बड़े-बड़े अधिकारी जो इस, इस ऑफिस में होंगे वो ये देखेंगे कि भाई आप सही से काम कर रहे हो नहीं कर रहे हो अपने पोस्ट पर, ये आपके ऊपर एक तरीके से मॉनिटरिंग करेंगे, ठीक है। और ये आपको पता भी नहीं लगेगा इस तरीके से मॉनिटरिंग हो रही होगी। और ये इसलिए होगी कि आपको इनिशियल स्टेज पर जब, अ, जॉब दी गई है और आप कैसा काम कर रहे हो, दो साल अगर आप अच्छा सर्विस देते हो, अच्छे काम करते हो, तो आपको एक परमानेंट एम्प्लॉय माना जाएगा, परमानेंट जॉब आपकी मानी जाएगी। याद रखें दोस्तों, अ, ये प्रोबेशन में काम बहुत ज़्यादा आपके पास आता है, अ, ऐसे में, क्योंकि, अ, आप शुरुआती तौर पर एक एम्प्लॉय होते हैं। ठीक है, इन्होंने क्या बोला है, अगर जैसे मान लीजिए आप सर्विस देते के साथ साथ आप चाह रहे हो कि आपको किसी स्पोर्ट में जाना है, किसी स्पोर्ट के एक्टिविटीज़ के लिए जाना है, जैसे क्योंकि sports person ऐसे ही होते हैं कि वो जॉब करने के साथ साथ ये भी सोचते हैं कि वो कहीं ना कहीं स्पोर्ट में भी चले जाएँ, तो ऐसे में आप जा पाओगे या नहीं जा पाओगे, तो उसके लिए आपके लिए पंद्रह सितंबर दो हज़ार बाईस का नोटिस उठा के देखें, जो कि आपको डॉप्ट के वेबसाइट पर मिल जाएगा, उसमें आपका सारा कुछ लिखा हुआ है। जो लोग स्टेनोग्राफर पर रिक्रूट होंगे उनको स्किल टेस्ट देना होगा, जिसमें आपका डिक्टेशन टेस्ट रहेगा, विल बी दस मिनट का रहेगा, अस्सी वर्ड पर मिनट आपको करने होंगे। ट्रांसक्रिप्शन विल बी, वहाँ पर ट्रांसक्रिप्शन जो रहेगा वो पचास वर्ड पर मिनट होगा इंग्लिश का, और पैंसठ रहेगा हिंदी का। ओनली ये कंप्यूटर पर होगा सारा कुछ, क्योंकि स्टेनोग्राफर का सारा जो स्किल होता है वो कंप्यूटर पर करा दिया जाता है। तो आप ये सब चीज़ें एक बार रीड कर लें। हाँ, आठ हज़ार की डिप्रेशन होना चाहिए हर घंटे पर। ये आपका डेटा एंट्री स्किल टेस्ट होता है, उसमें आपकी ये चीज़ें चाहिए होती है, जो कि आप टैक्स असिस्टेंट होंगे तो आपको ये चीज़ करनी होगी। तो ये काफ़ी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हो जाती है आपकी स्किल से रिलेटेड, तो आप एक बार चेक कर लें। मेडिकली फिटनेस फिट होना चाहिए आप लोग, ये चीज़ें आपसे देखी जाएंगी कि आप मेडिकली फिट हो या नहीं हो। हाँ, आप देखिए, अगर आप दूसरे राज्य से इस वैकेंसी को लेने जा रहे हो ना, तो आपको कोई आने जाने का कोई एक्सपेंसेस नहीं मिलेंगे, आप खुद ही के भी आप पर अपने खर्चे करते हुए इधर जा रहे हो, ठीक है। तो यही Notification था दोस्तों। अब इसमें कोई सिलेबस है नहीं, क्योंकि कोई एग्जाम हो नहीं रहा। स्किल टेस्ट में आपको बता ही दिया, टाइपिंग कराएंगे। अब टाइपिंग का क्या ही सिलेबस दे, आप कोई भी टाइपिंग का मटेरियल रेडी करके अपना इस, अ, प्रैक्टिस कर सकते हो। इन्होंने बेसिकली ये बता दिया कि कितने वर्ड पर मिनट आपका स्किल टेस्ट कराने वाले हैं और की, की, की डिस्प्रे, की डिप्रेशन कितना कराएंगे, ठीक है। वो आपने सारी चीज़ें देख ही ली, यही आपका मेन था।
हाँ, ये चीज़ें आप ज़रूर फुलफिल कर लें, तभी आप लोग स्किल टेस्ट में पास कर पाओगे। इससे ज़्यादा ही होना चाहिए आपका, अगर आप इतना कर रहे हो, इससे ज़्यादा ज़्यादा कर रहे हो तो डेफिनेटली आप इधर पास कर जाओगे और आप इस वैकेंसियों को ले लोगे। जो बाकी वैकेंसी है स्किल टेस्ट के अलावा उनको तो डायरेक्ट डॉक्यूमेंट वेरीफाई कराएंगे और जॉब दे देंगे। हाँ, अगर आपके पास सारी चीज़ें हैं। मेरे को उम्मीद है दोस्तों सबको सारी चीज़ें समझ आई होंगी। सिर्फ स्पोर्ट पर्सन ही फॉर्म भरेंगे पूरे देश से, सिर्फ दूसरे लोग फॉर्म नहीं भरेंगे, ये चीज़ ध्यान रखना। स्पोर्ट में भी आप ये 65 स्पोर्ट पे ध्यान रखें, बाकी स्पोर्ट जो है उन पे आप लोग फॉर्म नहीं भर सकते हो, ठीक है। Qualification का भी थोड़ा आप सभी लोग ध्यान में रखें। Salary तो मैंने आपको बता ही दिया, काफ़ी सही है Salary सारे पोस्टों पर। Salary इन्होंने पहले ही दे रखा है, Salary बहुत सही है। अगर आपको Salary सही लगे तभी आप फॉर्म भरें, हर चीज़ को देखते हुए ही फॉर्म भरें। और 19 जनवरी लास्ट डेट रहेगा, यानी 19 तारीख तक आप सभी लोग फॉर्म भर सकते हो। चलिए ये तो आपका Notification हो गया। एक बार Apply करने की तरफ चले तो आप देखिए इस तरीके से आप आओगे। यहाँ पर आपके पास लॉगिन और रजिस्टर, हम रजिस्टर पर जाएंगे क्योंकि हम एक नए कैंडिडेट हैं यहाँ पर, इस वजह से आप देखोगे वैकेंसी पोजीशन में आप देखोगे ना तो आपके सामने आ जाएगा कितनी वैकेंसी है, क्या क्या है। आप इस तरीके से सिलेक्शन क्राइटेरिया यहाँ से देख सकते हो कैसे होगा, ठीक है। मैंने आपको पहले ही बताया था सिलेक्ट, ये सबसे पहले उसको सिलेक्ट करेंगे जो नेशनल इंटरनेशनल लेवल तक गए हैं, फिर उसके बाद ये स्टेट पे आएंगे, फिर यूनियन टेरिटरी पे आएंगे, फिर यूनिवर्सिटी, फिर स्कूल, इस तरीके से जाएंगे, ठीक है। यानी टॉप लेवल से बिलो बिलो जाते जाएंगे, इस तरीके से आपको सिलेक्ट करेंगे। पहले पूरे world वाइड कैंडिडेट को ही सिलेक्ट करेंगे जो world लेवल तक स्पोर्ट में गए हुए हैं। लिस्ट ऑफ एक गेम्स आप देख सकते हो, यहाँ पर लिस्ट है गेम्स की, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपका जानना बहुत ज़रूरी है। और कौन सी अथॉरिटी से आपका आ, होना चाहिए Apply, यानी कि किस स्पोर्ट में आपने कौन सा मेडल लिया है या कौन सा सर्टिफिकेट है वो किस अथॉरिटी द्वारा होना चाहिए, वो आप यहाँ से देखोगे। Eligibility मैंने सबको बताई, all india लोग फॉर्म भर सकते हैं, बट याद रखें all india ही नहीं, आपके साथ बाकी एज और Qualification और स्पोर्ट की भी कंडीशन को फुलफिल करना ज़रूरी है। दो सौ रुपये फॉर्म का Fees और बाकी आप सारी चीज़ें यहाँ से देख लोगे। हम रजिस्टर पर जाते हैं, full name, middle name, last name, Aadhaar card number, email address, और इसको क्लिक कर देना है कि हम रोबोट नहीं है, हम एक इंसान है, ह्यूमन बॉडी, ह्यूमन बीइंग। तो आप इसको क्लिक करके गेट ओटीपी करोगे, एक वन टाइम पासवर्ड आपको आएगा जो कि आपके मोबाइल नंबर पर आएगा। फिर उसके बाद आप उसको वेरीफाई करोगे, उसके बाद अपना फॉर्म भर लोगे। इसमें आपको सारा वही करना है जैसा मैंने आपको बताया, और फॉर्म का प्रिंट एंड में आप लोगों को ज़रूर लेना है। मेरे को उम्मीद है सारा कुछ समझ आ गया होगा। कोई डाउट लगता हो कमेंट में बताएं और इस जानकारी को देश विदेश और दुनिया में फैलाएं, भारत देश की एक एक गली मोहल्ले तक फैलाएं। मैं आपसे मिल रहा हूं नए वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।